हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम sultan है। आज आपको रुद्राक्षा में रुद्राक्षा के मुखी के बारे में बताऊंगा। रुद्राक्षा का मुखी मतलब रुद्राक्षा के ऊपर रहने वाले लाइंस को मुखी कहलाता। ये ऊपर कितने मुखी रहता उतने मुखी का रुद्राक्ष कहलाता। ये पंचमुखी रुद्राक्षा है, मीन्स ऊपर पांच लाइंस रहते और एक्सरे निकालने पर इंटरनली अंदर पांच चैम्बर्स आपको एक्सरे में दिखेंगे, मीन्स पांच सीड अंदर दिखेंगे। इसको ये rudraksha mukhi कहलाता और मुखी के ऊपर ही रुद्राक्षा का वैल्यू डिपेंड रहता। रुद्राक्षा की विशिष्टता भी रुद्राक्षा के मुखी के ऊपर डिपेंड रहती। कितने मुखी का रुद्राक्षा है उसकी विशिष्टता अलग अलग रहती। एक मुखी रुद्राक्षा की विशिष्टता अलग है, इक्कीस मुखी रुद्राक्षा की विशिष्टता अलग है और द्विमुखी रुद्राक्षा की विशिष्टता अलग है, नवमुखी रुद्राक्षा की विशिष्टता अलग है। उसलिए मुखी का बहुत इम्पोर्टेंट रहता। ये मुखी नेचुरली क्रिएट होना उतना ही, मगर ये मुखी को आर्टिफिशियली क्रिएट करके ला रहे हैं आजकल। अभी ये पंचमुखी रुद्राक्षा है, इसको नवमुखी भी बना दे रहे हैं। किस प्रकार से बना रहे हैं बोले तो इसके ऊपर लाइन से क्रिएट करके दो मुखी के बीच में और एक एक मुखी को एक्स्ट्रा ब्लेड से कट करने पर लाइन क्रिएट होती। इस प्रकार के लाइंस को अपन इजीली टेन एक्स लूप में अलग कर सकते। इस प्रकार से अपन मुखी नेचुरली क्रिएट हुआ या आर्टिफिशियली क्रिएट हुआ या मुखी के ऊपर गम लगा के इसके मुखी का नंबर कम कर देते। अपने को पंचमुखी रुद्राक्षा इजीली अवेलेबल रहता और उसके कॉस्ट बहुत कम रहता। रुद्राक्षा पूरे में पंचमुखी रुद्राक्षा का कॉस्ट बहुत कम रहता। वो रुद्राक्षा के ऊपर चार मुखी को गम लगा दे के एक मुखी बना देते। उसलिए अपन लेते वक्त ले रहे तो एक मुखी सस्ते में आ रहा कर रहा बोल के अपन जल्दबाजी में लेना नहीं। वो क्रिएटिविटी कुछ है या कुछ आर्टिफिशियली क्रिएट करे, इस प्रकार का ध्यान रख के अपन रुद्राक्ष का मुखी को चेक करके लेने का है।
ये पीस में एक मुखी रुद्राक्षा दिख रहा, मगर सराउंडिंग्स में किधर भी आपको दूसरे लाइन से नहीं दिख रहे। मीन्स ये पूरा गम से क्लोज किया गया।
ये वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। ये वीडियो आपको 4c gem testing lab और जेमोलॉजिकल इंस्टीट्यूट हैदराबाद की तरफ से रिलीज़ किया गया।